हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए और एंटरटेनमेंट का मज़ा लेते रहिए। कहते हैं ना कि अगर आपने टीआरपी से ही डिसाइड कर लिया है कि शो कैसा है तो यकीनत है आप उसके साथ जुड़ जाएंगे। अगर टीआरपी डाउन है तो आपको लगता है कि शो की टीआरपी इतना अच्छा नहीं है तो स्टोरी में भी दम नहीं है। लेकिन आजकल देखा जा रहा है कि अगर स्टोरी में दम है तो यकीनन टीआरपी बढ़ती ही है। ऐसे में आप हमारे साथ लाइव में जुड़ते हैं और हम आपको बताते हैं कि स्टोरी किसकी दमदार चल रही है, यकीनत है उसकी टीआरपी अच्छी निकल कर आती है। तो चलिए अब बात करते हैं हम अब सबसे बड़ी कि top five show Hindi television के वीक टू के 2024 में किसने बनाई है जगह। शुरुआती वीक में ही अगर कोई शो टॉप फाइव में अपनी जगह बना रहा है तो यकीनत है उसका पूरा साल काफ़ी अच्छा सफ़र रहेगा। तो हिंदी टेलीविज़न के टॉप फाइव शो नंबर वन की पोजीशन पे है आपका अनुपमा, जो अपनी गद्दी छोड़ने को तैयार नहीं है और टीआरपी में थोड़ा नहीं काफ़ी इंप्रूव करता हुआ नजर आ रहा है। क्या तो ये टॉप फाइव में जो है एक अच्छी पोजीशन पर नहीं था और आज की डेट में साल शुरू होते ही जो है इसने फिर से अपनी पोजीशन नंबर वन पर बना ली है। तो 2024 में मुझे लगता है अनुपमा को कोई शो टक्कर दे पाएगा, वो तो आने वाले टाइम में ही पता चलेगा। लेकिन अगर बात करें अनुपमा की टीआरपी की तो 2.8 नंबर वन की पोजीशन पे है, जिसने अपना एक पॉइंट बढ़ाया है। बात आती है नंबर टू की पोजीशन पे है आपका gum hai kissi kay piyar mein, जहां पे ईशान जो है सावी को और सावी की फैमिली को बचाने के लिए दिलो जान लगा दिया था। तो वहां पे वो ट्रैक देखना काफ़ी अच्छा लग रहा था, सबको लगा था बस अब मैरिज कर लेगा, लेकिन मैरिज जो है हुई नहीं और मैरिज के प्रोमो को देखकर फैंस वेट कर रहे हैं आखिर शादी होगी कब। अब ऐसे में इन्होंने थोड़ा शो खींच दिया है, वो तो आने वाले टाइम में पता चलेगा टीआरपी क्या होगी। लेकिन ये टीआरपी जबकि निकली है जब सावी को बचाता हुआ होता है ईशान, तो ऐसे में 2.7 काफ़ी अच्छा जंप मारा है आपके प्यारे gum hai kissi kay piyar ने और नंबर टू की पोजीशन पे है। नंबर थ्री की पोजीशन पे राजन शाही का चौथी पीढ़ी yeh rishta kya kehlata ने अपनी जगह पकड़े हुई है और कह सकते हैं कि जितना पोजीशन पे वो है अपनी टीआरपी में इम्प्रूव ही कर रहा है, ये काफ़ी गुड न्यूज़ है। तो ऐसे में 2.4 के साथ ये रिश्ता खड़ा हुआ है। ऐसे में जो है अब कहीं ना कहीं आपको बिरला फैमिली के भी दर्शन कराने वाले हैं राजन शाही। तो उम्मीद है कि जो फैंस नाराज़ है वो खुश हो जाएंगे जब वो बिरला फैमिली को देखेंगे। बात आती है नंबर फोर की पोजीशन पे है आपका प्यारा इमली। इमली ने अपनी जगह फिर से टॉप फाइव में बना ली है, जो डगमगा गया था या फिर कह सकते हैं कि जरा सी टीआरपी बढ़ी नहीं और एक अच्छी पोजीशन पर आ गया है। 2.3 के साथ इमली गुलखान का शो अपनी जगह पे बना हुआ है। जो फैंस कह रहे थे इमली टाटा बाय करेगा, इमली ऐसा होगा, तो ये उनके लिए सबसे बड़ा सवाल है कि प्रूफ है, नंबर आते हैं तभी पता चलता है कि बच्चा कितना इंटेलिजेंट है। अब बात आती है नंबर फाइव की पोजीशन पे किसने बनाई है जगह। पहली बार उस शो ने अपनी जगह बनाई है टॉप फाइव में। अब उम्मीदें हैं कि ये शो लगातार टॉप फाइव में बना रहेगा, क्योंकि जो है भैया घर घर में इस तरह की कहानियाँ देखी जाती हैं या फिर कहें कि पसंद की जाती हैं। वो कोई और नहीं, वो झनक है जिसने 2.1 के साथ जो है एंट्री की है। ऐसे में हमने आपसे कहा भी था कि झनक की स्टोरी बहुत अच्छी लग रही है, क्योंकि विलियन जो ले लौट आया है और विलियन की स्टोरी या फिर कहें एक्टिंग में इतना दम है कि देखकर लगता है कि भाई वाकई ही खतरनाक है। ऐसी तो वो जो हसीना भी नहीं होंगी जो इस तरह के जो हमें मुंडे लग रहे हैं। तो ऐसे में ये हैं आपके टॉप फाइव शो। इस बार स्टार प्लस के शो ने पकड़ पकड़ी है और टॉप फाइव में अपनी जगह बनाए रखी है, किसी और चैनल को मौका नहीं दिया है। ऐसे में आपको क्या लगता है कि क्या अगले हफ्ते भी ये शो टॉप फाइव में बने रहेंगे या इन्हें कोई टक्कर देने के लिए पैदा हो रहा है? कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए डियर लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।